नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको फिर से एक नए अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि poshan tracker ऐप में आज फिर से एक नया अपडेट जोड़ा गया है और वो अपडेट है 12.0 का। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि पिछले तीन चार दिनों से anganwadi सेविकाएं जो है परेशान है नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन करने को लेकर। जैसे कि किसी भी कैटेगरी को आप लोग ओपन करते हैं और नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप लोगों का नया रजिस्ट्रेशन नहीं हो पा रहा है। तो आज के इस अपडेट में हम लोग जानेंगे कि कैसे नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन करना है और साथ ही साथ anganwadi सेविकाओं की और भी प्रॉब्लम है, जैसे कि जो सहायिका के लिए प्रोफाइल अपडेट करने का ऑप्शन दिया गया है, जहाँ पे सहायिका का नाम दिखाना चाहिए वहाँ पे मोबाइल नंबर दिखा रहा है। तो इस प्रकार की जो परेशानी है वो कैसे ठीक होगी, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लोग लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा, जिससे कि आप सभी को जो परेशानी हो रही है वो कैसे ठीक होगी इसके बारे में जानकारी देंगे। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा। साथ ही साथ आप सभी को मालूम है कि हम poshan tracker ऐप से रिलेटेड हमेशा वीडियोस लेके आते रहते हैं। तो अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और हाँ, आप सभी को ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और पसंद नहीं आए तो आप लोग डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
तो देखिए।
सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है कि अपने प्ले स्टोर में चले जाना है, जहां पर आपको poshan tracker ऐप का जो अपडेट है वो देखने को मिलेगा। हमने यहाँ पे देखिए अपडेट कर लिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमने इस poshan tracker ऐप को अपडेट कर लिया है। यहाँ पे संस्करण 12.0 का ये ऑप्शन दिखा रहा है। तो चलिए अब हम यहाँ पे मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो हमने यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और एम पिन दर्ज कर लिया है। दर्ज करने के बाद यहाँ सिंपली लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा poshan tracker app simply login हो चुका है। कि जो परेशानी है anganwadi सेविकाओं की, जैसे कि यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं update A W H profile, यानी anganwadi सहायिकाओं का जो प्रोफाइल अपडेट करने का ऑप्शन जोड़ा गया है, जिसमें कि बहनों का कमेंट आ रहा है कि यहाँ पे जब हम लोग anganwadi सहायिकाओं का प्रोफाइल खोल रहे हैं तो यहाँ पे उनका मोबाइल नंबर दिखा रहा है, जबकि नाम उनका नहीं दिखा रहा है। तो आप लोग अपडेट करके यहाँ पे अब सहायिकाओं का प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि उनका नाम दिखा रहा है, मोबाइल नंबर यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। तो ऐसी परेशानी anganwadi सेविकाओं को हो रही थी, तो ये परेशानी अब यहाँ पे ठीक हो चुकी है। तो चलिए अब हम बात करते हैं जैसे कि जो बेनिफिशरी वाले कैटेगरी है, जिसमें कि हमें नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन करना है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, हमने पिछले वीडियो में जो गर्भवती महिला का माइग्रेट करके स्तनपान कराने वाली महिलाओं में भेजा था, तो वहाँ पे कुछ नोटिफिकेशन दिखा रहा है। इसके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी देते चल रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पे जो नोटिफिकेशन का आइकॉन आप लोग देख रहे हैं, तो यहाँ पे जैसे ही टच करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है। जैसे कि कविता देवी और गौरी देवी को हमने माइग्रेट करके स्तनपान कराने वाली महिलाओं में भेजा था, बट वहाँ पे जो बच्चों की जो एंट्री करनी थी हम वहाँ पे नहीं कर पाए थे, क्योंकि जो नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन है वो नहीं हो पा रहा था, तो इसलिए हम उसको छोड़ दिए थे। तो यहाँ पे ये नोटिफिकेशन आया हुआ है, इस लाभार्थी को हमने यहाँ पे माइग्रेट किया है, उनका यहाँ पे नोटिफिकेशन में नाम दिखा रहा है। जैसे कि ये लैक्टेटिंग मदर में चली गई है, लेकिन उनके बच्चों का एंट्री अभी नहीं कर पाए हैं। तो चलिए हम आपको यहाँ पे एंट्री करके भी दिखाते हैं। तो वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा। हम आपको इस वीडियो में सभी जो प्रॉब्लम है उसके बारे में भी बात करते चलेंगे और उसका सोल्यूशन कैसे होगा इसके बारे में भी बताते चलेंगे। तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा। तो चलिए हम यहाँ पे बेनिफिशरी वाले कैटेगरी को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो बच्चों की एंट्री होती है उसको यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए आज हमने एक नए बच्चे का एंट्री किया, लेकिन अभी ये समस्या आ रही है कि एंट्री करने के बाद भी जो बच्चों का नाम यहाँ पे दिखाना चाहिए वो नहीं दिखा रहा है। चलिए मैं आपको फिर से बच्चे का एंट्री करके दिखा रहा हूँ। तो कैसे करना है, जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि यहाँ पे बच्चे का नाम डालना है, उसके बाद आधार संख्या है तो डालिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पे बच्चों की जन्म तिथि डालनी है, फिर यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं मेल फीमेल सेलेक्ट करने का, फिर माता पिता का नाम डालेंगे और यहाँ पे मोबाइल नंबर, उसके बाद यहाँ पे बच्चे की जन्म का समय का वजन, उसके बाद यहाँ पे उस बच्चे का कितना हाइट है उसको डाल के यहाँ पे सबमिट करेंगे। तो चलिए हम एक बच्चे का यहाँ पे एंट्री करके देखते हैं। तो देखिए उस बच्चे का पूरा डिटेल्स हम यहाँ पे डाल चुके हैं। पूरा डिटेल्स डालने के बाद अब यहाँ पे हम सबमिट करेंगे। हम जैसे ही सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे रिकॉर्ड सफलतापूर्वक बनाया गया। इस प्रकार आप लोग देख सकते हैं कि अब नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन हो रहा है। बट यहाँ पे एक समस्या ये आ रही है कि हम जिस बच्चे का यहाँ पे नाम ऐड कर रहे हैं उस बच्चे का यहाँ पे नाम नहीं शो कर रहा है। कि इससे पहले मैं एक और बच्चे का नेम यहाँ पे ऐड कर चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे वो नाम नहीं दिखा रहा है। हमने यहाँ पे अभी मन्यू कुमार का नाम ऐड किया, उसके बाद रूबी कुमारी का नाम हमने ऐड किया, लेकिन वो नाम यहाँ पे दिखाना चाहिए, बट यहाँ पे नाम नहीं दिखा रहा है। तो अभी कह सकते हैं कि अभी ऐसी प्रॉब्लम चल रही है, ये प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक नहीं हो पाई है। हाँ, हालांकि जो नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली दिखा रहा है, लेकिन वहाँ पे नाम शो नहीं कर रहा है। हम चूँकि आपको इसलिए बता रहे हैं पूरी बात कि आप लोग भी रजिस्ट्रेशन करेंगे तो इस प्रकार की आपको समस्या देखने को मिल सकती है। और जैसा कि अब आप किसी भी लाभार्थी में नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप लोग नए रजिस्ट्रेशन कीजिए, लेकिन साथ में आप हमें कमेंट करके ये भी बताइएगा कि नए लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करने के बाद उनका नाम यहाँ पे शो कर रहा है या नहीं। आप लोग हमें कमेंट कीजिएगा तो हमें मालूम चलेगा कि हमारे साथ ही नहीं बल्कि सभी के साथ ये प्रॉब्लम चल रही है। उसके बाद आपको यहाँ पे मैं होम विजिट शेड्यूल के बारे में भी बताते चलूँ। जैसे कि होम विजिट शेड्यूल में आ, किसी लाभार्थी को हम लोग वहाँ पे डाटा सबमिट करना चाहते हैं तो देखिए वहाँ पे क्या शो कर रहा है। जैसे कि यहाँ पे छः महीने से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी ओपन कर रहे हैं। ओपन करने के बाद हम आज का डाटा सबमिट करने वाले हैं। यहाँ पे आज का डेट डालेंगे। देख सकते हैं आज 21 तारीख है और यहाँ पे 21 तारीख का डाटा यहाँ पे भर के सबमिट करेंगे तो देखिए रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हुई। ये तो मैसेज आ रहा है, लेकिन फिर से जो लाभार्थी है वो वापस यहाँ पे आ जा रहा है। तो यानी कि कहने का मतलब है कि हम लाभार्थी को सबमिट कर रहे हैं तो वहाँ से हट जाना चाहिए, लेकिन वो हट नहीं पा रहा है, फिर से वापस ऐसे ही आ जा रहा है। और जैसे कि मैं आपको एक और बात बताते चलूँ, जैसे कि अदिति कुमारी, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ये पिछले नवंबर महीने का जो रिकॉर्ड है अभी तक सबमिट नहीं हो पाया है। आप कितना भी कोशिश कर लीजिए ये सबमिट नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे हम आज का डेट डालेंगे और सबमिट करेंगे तो दिखा रहा है कि सबमिट हो चुका है, लेकिन वो रिकॉर्ड वहाँ से नहीं हट पा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हट गया फिर वापस आ गया। यानी कि जो लेट वाले ऑप्शन में भी जो भी डाटा चला गया है वो भी जल्दी सबमिट नहीं हो पा रहा है, सबमिट हो रहा है फिर वापस आ जा रहा है। तो इस प्रकार से आपको हमने पूरी जानकारी इस वीडियो में बताया कि कैसे अभी poshan tracker ऐप काम कर रहा है, कैसे इसमें समस्या चल रही है, कौन-कौन समस्या ठीक हुई है। तो उम्मीद है कि हमने आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी समझा दी है कि ये जो 12.0 की अपडेट आई है इसमें आपको क्या-क्या परेशानी देखने को मिल सकती है और कैसे अभी जो poshan tracker ऐप है वो काम कर रहा है। उम्मीद है वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको poshan tracker से रिलेटेड नई-नई जानकारियाँ मिलती रहे। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।